Friends, welcome back to my channel Anvesha's creativity. और आज का वीडियो जो है वो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। आप में से किसी फ्रेंड ने बोला था कि मैं croton से जुड़ी हुई जानकारी दूं, तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूं croton से जुड़ी हुई सारी जानकारी। वैसे तो croton से जो जुड़ी जानकारी है वो काफ़ी लंबी है कि उसको पूरे डिटेल में बताने में दो से तीन घंटे निकल जाएंगे, लेकिन मैं आपको आज शेयर करूंगी छोटी और सटीक जानकारी जिसको फॉलो करके केवल मुख्य मुख्य पॉइंट ही मैं आपको बताऊंगी, जिनको फॉलो करके आप अपने croton की देखभाल आसानी से कर सकते हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं, आपको पिक्चर्स में देखने को मिल रही हैं कि काफ़ी सारी वैरायटी croton की होती है, बहुत सारी और बहुत प्यारे प्यारे वैरायटी होती है croton की। काफ़ी सारा croton आपको डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन में, डिफरेंट डिफरेंट पत्तों का, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में आपको इजीली नर्सरीज़ वगैरह में देखने को मिल जाएगा। और ये सबसे खूबसूरत प्लांट है indoor रखने के लिए भी और आउटडोर रखने के लिए भी। लेकिन indoor और आउटडोर किस तरीके से रखा जाता है वही मैं आज आपके साथ में शेयर करूँगी। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास भी croton की दो वैरायटी हैं। एक ये कलरफुल पत्तों वाला है जिसके पत्ते ये दो तीन कलर में हैं, पर्पल, पिंक और ग्रीन शेड के। और दूसरा है ये मेरे पास पतली पत्तियों वाला। तो croton दो तीन पत्तियों, दो तीन तरह के डिज़ाइन में होता है। जैसे कि एक तो ये है, एक लंबी पत्ती वाला होता है, एक मुड़ी हुई पत्ती वाला होता है और काफ़ी सारे उसमें है, जैसे कि आपने अभी तक देख ही लिया होगा। तो indoor रखने के लिए ये बेस्ट प्लांट है और इसको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत तो नहीं होती है, लेकिन अगर आपने प्रॉपर केयर की है तो आपका प्लांट सालों साल बहुत अच्छे से चलेगा और ग्रो होगा। तो और ये कटिंग से भी लगाया जा सकता है, बहुत आसानी से इसकी कटिंग जो है वो ग्रो हो जाती है। और अगर आपने मेरा बालकनी टूर देखा है तो आपको पता रहेगा कि ये मेरा डेढ़ साल पुराना प्लांट है और ये डीआईवाई प्लांटर है। ये आपको मैं दिखा दूँ, ये डीआईवाई प्लांटर में मैंने लगाया है और डेढ़ साल से ये बहुत अच्छे से इसमें ग्रो कर रहा है। तो जिन लोगों को ये होता है कि आपके प्लांटर ख़राब तो नहीं होंगे, तो उनके लिए भी ये एक छोटा सा मैसेज है कि ये जो प्लांटर मैंने बनाए हैं डीआईवाई प्लांटर, ये भी एक डेढ़ साल से चल रहा है और इसमें मैंने croton लगाया हुआ है और काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहा है। तो ये तो रही थी प्लांटर की बात। तो अब बात करते हैं croton की। तो croton में ये जो है ये सेमी शेड में रखने वाले प्लांट है। सेमी शेड मतलब इसको बहुत ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती। indoor अगर आप रखेंगे तो भी और आउटडोर रख रहे हैं तो भी, दोनों में थोड़ा डिफरेंस होता है रखने के लिए। indoor अगर आप रख रहे हैं तो बहुत ज़्यादा अंधेरे वाले कमरे में ना रखें और वहाँ पर प्रॉपर थोड़ी लाइट होनी चाहिए। कोशिश करें कि उस जगह रखें जैसे आपने लिविंग एरिया वगैरह में रखा है प्लांट्स, तो वैसे भी लिविंग एरिया वगैरह में रखते हैं तो काफ़ी अच्छे लगते हैं।
तो ये देखें कि वहाँ पर थोड़ी बहुत रोशनी, और रोशनी तो प्रॉपर आनी चाहिए, लेकिन धूप भी थोड़ी बहुत ज़रूर आनी चाहिए। और अगर धूप नहीं आती है तो आप हफ्ते में एक बार कम से कम indoor प्लांट्स को धूप ज़रूर लगाएं, एक से डेढ़ घंटे की। उससे क्या होता है कि जो प्लांट्स की मिट्टी वगैरह होती है वो भी थोड़ी सी उपजाऊ बनती है और उनकी जड़ों को और पत्तियों वगैरह को भी थोड़ी सी खुली हवा मिलती है, ऐसा कहना चाहिए। उनको धूप की रोशनी, सूरज की रोशनी जो होती है तो वो काफ़ी पसंद होती है। तो कोई भी प्लांट क्यों ना हो, croton के अलावा भी अगर आप indoor रखते हैं तो उसको थोड़ा बहुत धूप में ज़रूर रखें, एक से डेढ़ घंटे की। तो croton जो है वो जो है प्लांट, आप इसको एक से डेढ़ घंटे की धूप हफ्ते में एक दिन, अगर आप डेली नहीं कर सकते तो हफ्ते में एक से या दो दिन आप ज़रूर रखें। तो ये तो रही लाइटिंग की और धूप की बात। अब बात कर लेते हैं इसकी पानी की। तो इसको बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। आप एक दिन छोड़ करके एक दिन अगर सर्दियों में पानी देते हैं तो चलेगा, और सर्दी में तो दो दिन छोड़ के भी अगर आप पानी देंगे तभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये बिना पानी के भी सर्वाइव करता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल सूखी मिट्टी हो। जब आपको लगे कि मिट्टी बिल्कुल सूख गई है तो आप इसमें वाटरिंग कर सकते हैं, लेकिन ये ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है। बहुत ज़्यादा पानी से इसकी जड़ें गल जाती हैं। तो आप कोशिश कीजिएगा कि इसको कम पानी दें। मान लीजिए दस इंची का गमला है तो उसमें हाफ मग पानी आपके लिए प्रॉपर है। और गर्मी में आप इसको दो टाइम भी पानी दे सकते हैं, लेकिन हाफ हाफ मग, क्योंकि ये पौधा जो है croton की कोई भी वैरायटी है, ये थोड़ा ह्यूमिडिटी को पसंद करता है, तो इसको थोड़ा कम पानी और ह्यूमिडिटी वाला वेदर बहुत ज़्यादा पसंद है। अच्छा, कई लोगों की कंप्लेन होती है कि हमारी croton की पत्तियां गिरती हैं, तो पत्तियां क्यों गिरती हैं उसका भी कारण मैं आपको बता देती हूँ। बहुत ज़्यादा ठंड होती है या फिर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, दोनों ही सूरतों में इसकी पत्तियां गिरती हैं। तो जहाँ पर बहुत ज़्यादा सर्दी है, जैसे दिसंबर वगैरह की सर्दी होती है, तब यहाँ प्लेन एरियाज़ में दिसंबर वगैरह की सर्दी जो होती है तो उसमें भी हमारा croton की पत्तियां गिरती हैं। या फिर आपने ओवर वाटरिंग की है जिसकी वजह से इसकी पत्तियां गिर जाती हैं। और दूसरी चीज़, अगर आपने पानी नहीं दिया है, बहुत ज़्यादा हमारा पौधा सूखा है, तभी भी इसकी पत्तियां गिर जाएंगी। अच्छा, ये तो रही थी इसकी पत्तियों की केयर की। और बात कर लेते हैं हम इसके फर्टिलाइज़र की। croton के पौधे को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत नहीं है, जैसा कि मैंने आपको कहा इजी टू ग्रो है। तो आप इसको महीने से दो महीने के अंदर आप इसके अंदर कोई भी ऑर्गेनिक खाद नहीं तो काउडंग खाद या फिर आप कोई भी खाद दे सकते हैं। अगर आपके पास कोई खाद नहीं भी है तो आप चाय की पत्ती, जो हम चाय की पत्ती चाय बनाने के बाद में फेंक देते हैं, उसको अच्छे से धो लें और धूप में बिल्कुल सुखा लें। और उसके बाद में एक से डेढ़ महीने में दो ढाई चम्मच आपने चाय की पत्ती इसके अंदर डाल दी। और सबसे ज़रूरी है इसकी गुड़ाई करते रहें, गुड़ाई करेंगे तब इसकी ग्रोथ अच्छी होगी। हालांकि croton जो है वो बहुत धीरे-धीरे करके ग्रो होता है, बहुत जल्दी ग्रो नहीं होता है क्योंकि काफ़ी हार्डी प्लांट है। और ये बेसिकली लगाया जाता है डेकोरेशन के लिए। आपने देखा होगा कि ये डेकोरेशन के लिए काफ़ी सुंदर प्लांट माना जाता है, किसी भी वैरायटी का croton हो। तो एक ये है, जैसे ये है, तो ये डेकोरेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो indoor भी रख सकते हैं, आउटडोर भी रख सकते हैं। पानी कम देना है और खाद भी आप एक दो महीने में दे सकते हैं। कावडंग खाद है आपके पास, अगर आपके पास गोबर की खाद है वो दे सकते हैं। तो और सनलाइट का, पानी का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अच्छा, अभी मैं बात करती हूँ इसके बाद में कटिंग की। ये पौधा जो है आप इसको कटिंग के साथ में भी उगा सकते हैं और बहुत ही आसानी से इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। ठीक है, तो कटिंग हमें कैसे करके लगानी है, कटिंग के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप कभी भी croton की कटिंग लगाएं तो आप इसको बरसातों के मौसम में लगाएं। बरसात में अगर आप इसकी कटिंग लगाएंगे तो ये हंड्रेड परसेंट ग्रो होगी ही होगी, क्योंकि विंटर में थोड़ा मुश्किल होता है। समर्स में भी ठीक है, आप लगा सकते हैं, लेकिन बरसात में बहुत अच्छे से होगी। और कटिंग किस तरीके से लगानी है, आप जैसे मान लीजिए ये मेरे croton की एक टहनी है, थोड़ी कोई भी मजबूत सी टहनी ले लीजिए, थोड़ी बड़ी, जैसे ये पतली सी टहनी है, ये वाली अगर आप कटिंग में लगाएंगे तो ये नहीं होगी। थोड़ी मजबूत सी, जैसे कि ये वाली, ये वाली थोड़ी इससे भी चौड़ी है, चौड़ी और थोड़ी मजबूत सी टहनी को लेकर के अगर आप इसकी कटिंग लगाएंगे तो वो हो जाएगी। और एक चीज़ और भी है, जैसे मान लीजिए पाँच छः दिन तक आपको टाइम नहीं मिलता है, अगर आपने कटिंग ले ली है कहीं से और आपको टाइम नहीं मिलता है, तो आप उस कटिंग को पानी के अंदर डाल करके रखें और दो तीन दिन के बाद में पानी चेंज कर दें, तभी भी आपकी पानी में भी कटिंग रहेगी, खराब नहीं होगी। दूसरी चीज़ ये, इसको आप किसी भी तरीके के पॉट में लगा सकते हैं, प्लास्टिक पॉट में, सीमेंट पॉट में, यहाँ तक कि छोटे-छोटे कंटेनर में भी आप इसको लगा सकते हैं। तो छोटे-छोटे कंटेनर में लगाने से क्या होता है कि आपका पौधा बहुत ज़्यादा ग्रो तो नहीं करेगा, लेकिन वो खराब भी नहीं होगा। मतलब ये कि उसकी सुंदरता जो है वो एज इट इज़ बनी रहेगी। आप छोटी-छोटी कटिंग को भी लगाएं छोटे-छोटे कंटेनर में तो वो बहुत अच्छे से सुंदर लगेगी और आप छोटी-छोटी जगह पर, स्पेस पर एज ए डेकोरेशन प्लांट आप उसको रख सकते हैं। और अगर आपको घना बनाना है, अपने croton plant को घना बनाना है, तो उसकी क्या होता है, जैसे मान लीजिए यहाँ से कहीं कटिंग कर दी है आपने, तो वहाँ से नई पत्तियां भी उगनी शुरू होती हैं। अब जैसे मैं बात करती हूँ इस वाले croton plant की, तो जैसे इसकी पत्तियां इस कलर की हैं, ग्रीन कलर की हैं और इस कलर की हैं, लेकिन जब ये शुरू में होती हैं तो ये पहले इस कलर की होती हैं। तो मैं इसको क्या करती हूँ, मैं हल्का एक डेढ़ घंटे के लिए धूप में रखती ज़रूर हूँ। धूप में रखने से इसकी पत्तियाँ थोड़ी जल्दी बड़ी होती हैं, दूसरी इनकी पत्तियों में कलर आता है, ठीक है। और साथ ही नई पत्तियों की ग्रोथ, जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये नई पत्तियों की ग्रोथ भी होती है। तो मैं सुबह सुबह की धूप जो होती है, तो आजकल तो विंटर है, तो सुबह सुबह में एक से डेढ़ घंटे की धूप इसको ज़रूर देती हूँ। और अभी जैसे कि आप देख सकते हैं इसके पत्ते थोड़े हार्ड हो रखे हैं और थोड़े ऊपर को हैं। आप देखेंगे अगर आप इसमें दो से तीन दिन पानी ना दें तो ये पत्ते बिल्कुल नीचे को झुक जाते हैं, मुरझा जाते हैं। तो आप समझ जाइए कि इसको पानी की ज़रूरत है। तो वो एकदम जैसे पानी आप देंगे तो उसके बाद में तीन से चार घंटे बाद फिर ये ऐसे स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। तो ये है croton की से जुड़ी इतनी जानकारी। आप लोगों को एक चीज़ और मुझे बतानी है कि आप बहुत ज़्यादा सनलाइट में भी ना रखें, क्योंकि उससे क्या होता है, ये देखिए इसकी पत्तियां इस टाइप से जल जाती हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा इसको धूप में रखेंगे या डायरेक्ट सनलाइट में रखेंगे तभी भी इसकी पत्तियां जल जाती हैं, क्योंकि ये indoor plant है तो आप indoor रखेंगे या फिर indoor आउटडोर भी रखा है तो आपने शेड में अगर इसको रखा है तो ये बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।